हेलो फ्रेंड्स आज के नई वीडियो में आपका सौगत है और आज का टॉपिक है हम एक ही टैंक में दो अलग-अलग पिशिच कैसे रख सकते हैं जैसे फिश और टर्टल या वाल्ड फिश और नॉर्मल फिश इनको एक ही टैंक में एक ही साथ हम रख सकते हैं तो इसके और माइल्ड फिश भी रख सकते हैं साथ में टर्टल भी रख सकते हैं और नौर्मल फिश भी रख सकते हैं टर्टल और फिश एक साथ रखने से टर्टल फिश पर एटेक करता है इसके वज़े से हमें ऐसा एक्विरियम के अंदर फार्टिशन लगाना होगा और साथ में आप को एक टॉ्टल स्टैंड भी लेना होंगा ताकि आप टॉल को एक बासऽ्किंग एरिया दे सके जिससे टॉल बासफिंग एरिया पे आकट सके और आपका टोल्टल healthy रह सके आपको अगर वीडियो अच्च हए लग्व तो वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सबस्क्राइब कीजिए ठैंक्स फॉर वाचिंग